कितना इसपष्ट होता है आगे बढ़ते जाने का मतलब अगर दसोत दिशाएं हमारे सामने होती हमारे चारो और में कितना आसान होता चलते चले जाना यदि केवल हम चलते होते हैं बाकी सब रुका होता मैंने अक्सर इस उल जलूल दुनिया को दस जिरों से सोचने और बीस हाथों से पाने की कोशिश में अपने लिए बेहद मुश्किल बना दिया शुरू शुरू में सब यही चाहते हैं कि सब कुछ है शुरू से शुरू हो लेकिन अंत तक पहुंचते पहुंचते हिम्मत हार जाते हैं हमें कोई दिल्चस्पी नहीं रहती कि वह सब कैसे समाप्त होता है जो इतनी धून धाम से शुरू हुआ था हमारे चाहने पर दुर्गमवनों और उचे परवतों को जीतते हुए जब तुम अंतिमुचाई को भी जीत लोगे जब तुम्हें लगेगा कि कोई अंतर नहीं बचाब तुम्में और उन पत्थरों की कठोरता में जिन्हें तुमने जीता है जब तुम अपने मस्तक पर बर्फ का पहला तूफान जेलोगे और कापोगे नहीं अब तुम पाओगे कोई फर्क नहीं सब कुछ जीत लेने में और अंद तक हिम्मत नहारने में अंद तक हिम्मत नहारने